हालो माई डियर अश्टूएंट्स मैं कॉमर्स वाले गुरू जी हम चला रहे एक सिरीज जिसका नाम है बेसिक कॉंसेट आप अकाउंट एंची इस सीरीज के अंदर हम अकाउंट एंची की छोटे-छोटे अकाउंटिंग की चार कॉंसेट और एंची के बारे में इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे जो आपके बड़े से बड़े नियुमेरिकल कॉश्टन सौल करने में आपको हेल्प करेगी यह सब तो देखिए सबसे पहले जो हम करने वाले हैं वह बिजनस एंटिटी यह चारों कॉंसेट इसके आपको बताए है इसके ऊपर फ्रैक्टिकल कॉंसेटी के अंदर यह मना जाता है कि जो बिजनस गुआन होता है मैं यह जैसे आपका बिजनस हैं कोई ओके यह आपका बिजनस है और यह आप खुद हो यानि कौन हो गए आप ओनर और यह आपका बिजनस अब ओनर जो होता है ना वो और बिजनस यह दोनों सेप्रेट होते हैं for accounting purpose जो हम accounting करते हैं उसके purpose से business अलग होता है और businessman मैं अलग होता है दोनों अलग होते हैं प्रत्थक होते हैं तभी आपको पता है है जब भी ये businessman capital ले आता है business के अंदर पैसा लेकर आता ना उसको कैपिटल बोलते पूंजी बोलते हैं उसको हम कहां दिखाते हैं उसको आपको याद हो हम उसको balance seat की liability side में दिखाते हैं यानि कि हम accounting हमेसा किसकी करते है business की इसका मदलब business के लिए जो businessman पैसा ले के आया वो क्या है liability है ना तो business entity concept आपको यह की बोलता है कि business अलग है businessman अलग है और इनकी जो इनके personal expenditure जो होते ना वो कभी भी businessman जो है वो business के साथ add करता है क्या उसमें accounting करता है क्या अपने घर की घर्चों की नहीं करता है तो यह concept हमें यह बोलता है कि जब भी आप accounting करो तो आप accounting किसकी करेंगे जो accountant है आप हो वो किसकी accounting करोगे business की accounting करोगे businessman की नहीं तो अपने आपको business व्यापार मानकर ही accounting करें और businessman को accounting से अलग रखे उसके जितने भी transaction होते हैं जैसे capital लेके आता है तो हम उसको liability में दिखा देते हैं है ना drawing करता है तो हम उसको खर्चा मान देते हैं और उसकी capital में से हम less कर देते हैं है ना तो सारा कुछ इनका separate ही होता है ओके तो यह आपकी यह concept आपकी help करेगा कि आप अपने आपको business माने businessman को अलग माने वैपारी को अलग माने खुद को वैपार माने और उसके बाद में ही खुद को वैपार समझकर accounting करें तो आपकी कोई भी mistake नहीं होगी आइए हम second concept की तरफ चलते हैं second concept क्या है money measurement concept एक business के अंदर कई सारे transaction होते हैं for example वापस यह business है आपका और यह customer है supplier है government है बहुत लोग है उनके साथ क्या करती है business क्या करता है transaction करता है sale करता है purchase करता है payment करता है received करता है बहुत कुछ चलता रहता है लेकिन हम कौन से transaction को record करते हैं यानि कि कई सारे व्यवहार होते हैं लेकिन हम कौन से transaction को कौन से व्यवहार को record करते हैं किसकी accounting करते हैं है तो यह जो यह concept है money measurement concept यह बोलता है वह transaction जिनको पैसे में मापा जा सकता है उसको ही आप accounting करो वो वेवहार वो transaction जिसको पैसे में नहीं मापा जा सकता उसकी कभी भी accounting नहीं होती है for example आपकी business के अंदर कोई एक employee है ठीक है यह यह आपका business है और यह आपका बहुत भरोसे मंद एप लोई है इस पर आप बहुत भरोसा करते हैं यह आपके business के अंदर अपनी जी जान लगा के लगा हुआ है यह बहुत इमांदार है लेकिन क्या भरोसे का इमांदारी का कुछ फर्क पड़ेगा उसकी हम accounting कर सकते हैं इमांदारी को मनी के अंदर मेजर कर सकते हैं पैसे में माप सकते नहीं न तो उसकी accounting नहीं होगी तो only financial transaction जिसको पैसे में मापा जा सकता है उसकी ही accounting की जाती है तो दो होगे पहला कौन सा बिजनस एंटिटी कॉंसेट सेकिंड कॉंसा हुआ मनी मेजरमेंट कॉंसेट आए थर्ड की तरफ पढ़ते हैं जिसका नाम है going concerned concept यह क्या चाता है यह चाता है जैसे यह आपका जो बिजनस है जिसको आपने start किया है यह लंबे time तक चलेगा यह कॉंसेट बोलता हा वह Typically concept यानि यह बिजनस आप बहुत लंबे टाइम तक चलाने के लिए स्टर्ट कर रहे हो कुछ टांब के लिए नहीं और यह concept कहां काम आता हैं हमारा यह हमारा accounting के अंदर भी काम आता है और के लाव फोर एक्जामपल यह concept से ही बैंक हमें लोन देती है अगर हम बैंक को जाके बोले कि जो हम जो है कुछ time के लिए business करेंगे फिर हम नहीं करेंगे तो बैंक कभी भी लोन नहीं देगा अगर आपको business loan चाहिए तो आपको इस concept को follow करना पड़ेगा going concern concept यानि कि आपका business बहुत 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 लंबा चलने वाला है उसका कोई time period fix नहीं है ओके next बढ़ते हैं हमारा accounting period concept concept number 4 accounting period concept यानि कि accounting period कितना होना चाहिए वैसे आपको पता है कि accounting जो period होता हो बारा मैने को होता है एक वर्स का होता है एक वर्स का सब जने जितने भी business है सबका accounting period ही एक वर्स का होता है क्यों होता है ताकि वे अपने profit and loss की calculation एक time में एक ऐसे period की calculate करें जिसकी सब कर रहे हैं और बाद में एक दूसरी जो profit है जो एक दूसरी की sale है उसको क्या किया जा सके comparison किया जा सके ऐसा ही तो होता है अगर किसी का accounting period अलग हो किसी का अलग हो हर किसी का अपने हिसाब से 11 मेने 10 मेने 8 मेने 15 मेने हो तो तो कभी भी comparison नहीं होगा government को जो हम tax pay कर रहे हैं उसमें बहुत बड़ी problem आएगी इसलिए accounting period 12 महीने का एक वर्स का होता है और यह होता है हमारा financial year के हिसाब से यानि कि first April को start होता है और next year को 31st March को खतम होगा for example अभी अपना कौन सा accounting चल रहा होगा अभी अपना जो accounting period चल रहा है वह कौन सा चल रहा है first April 2020 to 31st March 2021 यानि कि यह जो March आएगा 31 March 2021 इसमें हमारा यह accounting period खतम होगा और सब जितने भी बिजनस है सब अपने हिसाब किताब करेंगे final account बनाएंगे trading penal balance sheet बनाएंगे profit निकालेंगे sale निकालेंगे उसमें सारे बिजनस एक दूसरे को क्या करेंगे compare करेंगे क्योंकि सबका base एक ही है 12 months one year accounting period कुछ लोग calendar year भी फोलो करते हैं जनुरी से दिसंबर लेकिन अपने इंडिया के अंदर financial year फोलो होता है क्योंगे GST के अंदर हो गया income tax के अंदर हो गया यही year उन्होंने suggest किया है तो वो क्या होता है फिर मिलाने में जैसे GST और income tax जब भरते हैं आमारे profit की ऊपर या हमारी sale की ऊपर तब वह बहुत आसान रहता है उन चीजों को अच्छे से समझना तो चार concept मैंने आपको बताए सबसे पहला मैंने आपको बताया कौन सा वाला हमने बताया business entity concept फिर second number हमने बात करी money measurement concept थर्ड नंबर में going concern concept और फोर्थ नंबर है accounting period concept अभी चार ही है लेकिन चार नहीं है और भी है अगर आप चाहते हैं कि बाकी के जो बच्चे हुए concept है एजम सने accounting की उसके उपर में वीडियो बनाऊ तो नीचे comment करके बताए इसके अलावा आपको accountancy से related और कोई topic जानना है तो सबसे नीचे इस description box में एक playlist बनी वी है उसका मैंने link दिया है वहाँ पर click करके आप playlist खोल लीजिए वहाँ पर आपको वीडियो मिल जाएंगे उसमें भी नहीं हो तो comment करें बता दीजिए तो आज के वीडियो में इतना ही हम मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए goodbye thank you